Good morning class 3. Welcome to EVS online classes. So how are you? I hope you all are fine. So class today we will discuss about our chapter 16 natural resources. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Well the mother nature has provided us with a lot of natural gifts. जो मदर नेचर है, ठीक है, जो हमारी प्रकृति है, उसने हमें बहुत सारे नेचुरल गिफ्ट्स, प्राकृतिक गिफ्ट्स हैं, उपहार प्रोवाइड करवाए हैं। Let's know about them briefly. तो चलिए इनके बारे में अच्छे से जानते हैं। Knowing about the soil. Soil क्या होती है? In fact it is the uppermost layer of the earth's crust. जो अर्थ पर क्रस्ट की सबसे ऊपरी लेयर जो होती है, सबसे पहली लेयर जो होती है, वो होती है soil. It is needed for the survival of plant. और ये प्लांट्स के सर्वाइव के लिए बहुत ही आवश्यक होती है। It contains many minerals needed for the growth of trees and plants. इसमें क्या होते हैं, बहुत सारे मिनरल्स होते हैं जो ट्रीज़ और प्लांट्स की ग्रोथ में हेल्प करते हैं। नेक्स्ट आता है water. Well it is the life saving substance. तो वाटर क्या है, लाइफ सेविंग सब्सटेंस है, यानी कि इसे, इसके द्वारा ही इसे पानी पीकर ही हम जीवित रह सकते हैं। Since it is vital for all living beings, और ये सभी के लिए क्या है, सभी लिविंग बींग्स के लिए ज़रूरी है। Without it life is not possible on the earth, और इसके बिना अर्थ पर लाइफ पॉसिबल नहीं है। नेक्स्ट आता है air. It is also very essential for us. ठीक है, एयर क्या है, ये भी हमारे लिए असेंशियल है, आवश्यक है। Although it is everywhere yet we can not see it. पर हम एयर को, होती तो हमारे चारों ओर है, पर हम इसको देख नहीं सकते। It is colourless and tasteless. और ये एयर है जो कलरलेस होती है, इसका कोई कलर नहीं होता और इसका कोई टेस्ट नहीं होता। The oxygen in the air help us to breathe. और जो एयर में ऑक्सीजन जो गैस होती है वो हमें ब्रीथ करने में, सांस लेने में हेल्प करती है। कौन सी gas? Oxygen gas. Well the earth is the only planet which has air on it. और पूरे जो अपने सोलर सिस्टम में प्लैनेट्स हैं उन पर अर्थ एक ऐसा प्लैनेट है जिस पर एयर मिलती है। No more the moon has no air. तो मून पर भी यानी चंद्रमा पर भी एयर, हवा नहीं है। ठीक है। बिफोर टू और थ्री डिकेड्स अगो, यानी कि दो तीन दशकों पहले, the earth was the earth was full of trees and greenery and lots of the forest lands everywhere. तो अर्थ पर क्या था, बहुत सारे पेड़ थे, हरियाली थी, ठीक है, जिनका क्या हो गया, लोस्ट लोट्स ऑफ फॉरेस्ट, और बहुत सारे फॉरेस्ट थे, जंगल थे। Cool fresh air blew and the soil was good for plants growth. और ठंडी हवा थी, फ्रेश एयर थी, और मिट्टी भी कैसी थी, उपजाऊ थी, जिससे प्लांट्स की ग्रोथ अच्छे से हुआ करती थी।
Water in the rivers was clean and clear और रिवर्स का, नदियों का जो पानी था, वाटर था, वो भी बिल्कुल साफ़ सुथरा था। लेटर ड्यू टू इंडस्ट्रियलाइजेशन, जब इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ यानी औद्योगिक काम चालू होने लगे, harmful waste added by man has made air, water and land polluted. उनसे जो इंडस्ट्रियलाइजेशन होने लगा, उद्योगों से जो हार्मफुल वेस्ट निकलता था, ठीक है, वो आदमी क्या करने लगा, उसे हवा में घुलने लगा, हवा में घोलने लगा, वाटर पॉल्यूट होने लगा, वाटर पॉल्यूशन होने लगा एंड लैंड पॉल्यूटेड यानी ज़मीन भी बंजर होने लगी। Drinking polluted water and breathing polluted air make us sick. और ड्रिंकिंग पॉल्यूटेड वाटर यानी कि गंदा पानी पीने से और गंदी जो दूषित हवा थी उसमें सांस लेने से हम क्या हो गए, बीमार होने लगे। Polluted atmosphere has become a big cause of worry. और जो पॉल्यूटेड एटमॉस्फेयर है, हमारे चारों ओर का जो एटमॉस्फेयर है, वातावरण है, वो दूषित हो गया है और ये क्या है, बहुत बड़ी चिंता का विषय है। ठीक है, आगे आ जाइए पेज नंबर 88 पर। पेज नंबर 88 में देखेंगे pollution is of three kinds. जो पॉल्यूशन है वो थ्री काइंड्स का होता है, थ्री प्र, तीन प्रकार का होता है। फर्स्ट है the air pollution. Well the clean and pure air is must for the health and survival of man. जैसा कि आप सबको पता है कि शुद्ध और साफ हवा हर एक व्यक्ति के लिए जीवन, जीवन के लिए ज़रूरी होती है। What causes of air pollution, air pollution के क्या कारण हैं? Smoke from industries, factories and from automobiles. Smoke यानी धुआं निकलता है इंडस्ट्रीज से, फैक्ट्रीज से और ऑटोमोबाइल जो कंपनी है उनसे गंदा धुआं निकलता है, वो एयर में मिलता है, इससे एयर पॉल्यूशन होता है। Smoke from burning of garbage and crackers etcetera. और जो गार्बेज कचरे को जलाने से, पटाखों में से जो बेकार धुआं निकलता है, स्मोक निकलता है, उसको जलने से भी एयर पॉल्यूशन होता है। आगे देखिए अफेक्ट्स ऑफ एयर पॉल्यूशन। अब क्या क्या अफेक्ट होते हैं एयर पॉल्यूशन के? It irritates our eyes and makes them red and watery. ठीक है, जो स्मोक, जो धुआं है, कई बार आपने भी देखा होगा जब आंखों में धुआं चला जाता है तो इससे हमारी आंखें क्या हो जाती है, रेड कलर की, और आंखों में से पानी आने लगता है, जो कि हमारी आंखों को नुकसान करता है। नेक्स्ट आता है it causes disease like asthma, rashes, allergies, headache, body acnes and persistence coughing. Air pollution से बहुत सारी बीमारियां हो जाती है, जैसे अस्थमा, रैशेज हो जाते हैं, अलग-अलग टाइप की एलर्जीज हो जाती हैं, हेडेक मतलब सर दर्द, अलग-अलग तरह की प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, बॉडी से रिलेटेड हो जाती हैं। ये था अपना एयर पॉल्यूशन। सेकंड आता है the water pollution. No living being can survive without water. कोई भी व्यक्ति, चाहे कोई भी पर्सन हो, कोई भी लिविंग थिंग हो, वो बिना वाटर के सर्वाइव नहीं कर सकते।
Sadly the water of most river, lake and streams has become dirty, polluted today. But दुख के साथ ये बताया जा रहा है कि जो वाटर के मोस्ट स्ट्रीम्स हैं, वाटर के, वाटर की जो मोस्ट इम्पोर्टेंट जो सोर्सेज हैं वो क्या है, पॉल्यूटेड हो चुके हैं, गंदे हो चुके हैं, रिवर्स हैं उनको गंदा कर दिया गया है, झरनों को गंदा कर दिया गया है। अब what causes of water pollution, water pollution के कारण क्या होते हैं? What causes of water pollution? Many people, many people take bath and make their animals, cattle bath in ponds, rivers, lakes etcetera. They also wash their clothes there. तो देखो बहुत सारे मैन क्या करते हैं, अपने कैटल जो उनके मवेशी पालतू जानवर होते हैं उनको नदियों में स्नान करवाते हैं, वहीं कपड़े धो लेते हैं, ठीक है। They also wash their clothes there, वहीं पर नदियों में ही अपने कपड़े धो लेते हैं। Throwing garbage into the water bodies, पानी के जो सोर्सेज हैं उनमें ही कचरा फेंक देते हैं। इस तरह वाटर पॉल्यूशन होता है। नेक्स्ट आता है इफेक्ट ऑफ वाटर पॉल्यूशन। अब वाटर पॉल्यूशन के इफेक्ट क्या होते हैं? It causes cholera, typhoid and jaundice etcetera. तो वाटर पॉल्यूशन से कोलेरा, टाइफाइड और जॉन्डिस जैसी बीमारियाँ होती हैं। नेक्स्ट आता है the noise pollution. It reduces our capacity of think, understand and concentrate of any topic. जो नॉइज़ पॉल्यूशन है वो हमारी कैपेसिटी को कम करता है। किसकी कैपेसिटी को? सोचने की, समझने की और कंसंट्रेट करने की। जो किसी भी टॉपिक पर उसको सुनने की, उसको समझने की, उस पर कंसंट्रेट होता है, एकाग्रता, ठीक है, उसको रिड्यूस करता है, उसमें कमी करता है। It can also reduce one's hearing capacity, और ये हमारी सुनने की क्षमता को भी कम करता है। What causes noise pollution? Noise pollution के क्या कारण होते हैं? Loud noise of speakers at processions and religious ceremonies like kirtans and जागरस, जागरन्स। तो देखो जगह जगह सेरेमनीज होती हैं, अलग अलग प्रोग्राम होते हैं, तो लोग वहाँ पर लाउड नॉइज़ स्पीकर लगाते हैं, तेज़ तेज़ गाना चलाते हैं, जिससे क्या होता है, नॉइज़ पॉल्यूशन होता है। Noise created by the vehicles at their blaring horns in one of the major factor. तो देखो नॉइज़ किससे भी क्रिएट होता है, ज़्यादा व्हीकल्स से, उनके जो ज़्यादा तेज़ हॉर्न बजते हैं उनसे भी नॉइज़ पॉल्यूशन क्रिएट होता है। Therefore it is our duty to ensure reducing all types of pollution. तो यहाँ पर हमारा कर्तव्य, ड्यूटी बनती है कि हम हर तरह का जो भी पॉल्यूशन है, चाहे वो एयर पॉल्यूशन हो, चाहे वो वाटर पॉल्यूशन हो, चाहे वो नॉइज़ पॉल्यूशन हो, उसको रिड्यूस करना, उसमें कमी करना हमारा कर्तव्य, हमारी ड्यूटी है।
We can take care of our environment in the following ways. तो हम अपना जो एनवायरनमेंट है, पर्यावरण है, उसको किस तरह देखभाल कर सकते हैं उसकी, उसके लिए कुछ तरीके बताए जा रहे हैं। तो चलिए देखते हैं। We should grow more trees. हम बहुत सारे पेड़ उगा सकते हैं, उगाने चाहिए, लगाने चाहिए। Grow more trees. We should throw garbage in covered dustbin only. और ढके हुए कचरे पात्र में ही यानी डस्टबिन में ही कचरे को फेंकना चाहिए। We should not burn garbage. और हमें कचरे को जलाना नहीं चाहिए। We should use cloth napkins and save paper. और हमें क्लोथ नैपकिन्स को यूज़ करना चाहिए और पेपर को सेव करना चाहिए। We should not use plastic bags and bottles. हमें प्लास्टिक बैग्स और प्लास्टिक की बॉटल्स काम में नहीं लेनी चाहिए। We should play music at low volume. और हमें लो वॉल्यूम में म्यूज़िक चलाना चाहिए। All the above mention measure will surely help to make the earth clean and green. और ये सारे जो आपको यहाँ पर मेजर्स दिए गए हैं, इसके साथ इनका उपयोग करके, इनका यूज़ करके, इनको फॉलो करके आप अपनी अर्थ को यानी पृथ्वी को हरा भरा और साफ रख सकते हैं। और इसी के साथ जो अपना चैप्टर 16 है वो कंप्लीट होता है। नेक्स्ट क्लास में हम इसके एक्सरसाइज को कंप्लीट करेंगे। तो एक बार आप इसको वापस से रिवाइज़ करना, इसकी रीडिंग करना अच्छे से। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए स्टे होम स्टे सेफ।